Hello beautiful souls, good morning. आइए देखते हैं आज आपकी और आपके पार्टनर की एनर्जी किस तरह की होगी। Welcome to soulful journey, this is Sanvi Sharma. आइए देखते हैं aap dono ki aaj ki energy किस तरह की रहने वाली है। Aap dono ki aaj ki energy किस तरह की होगी, आइए देखते हैं आज की एनर्जी आप दोनों की किस तरह की रहने वाली है। सो, मैं इस डेक को रैंडमली दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। तो सबसे पहले हम आपके पार्टनर की एनर्जी देखते हैं। The witch का कार्ड है यहाँ पर, एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है एंड सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आज जो भी THIRD PARTY आप दोनों के बीच में एग्जिस्ट कर रही है, उस THIRD PARTY की तरफ से कोई एक्शन होने जा रहा है और इस THIRD PARTY के एक्शन का रिएक्शन ये होगा कि आपके पार्टनर एक नई डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देंगे। आपके पार्टनर आज दिन में जो भी मेहनत करेंगे उसका कोई खास फल उन्हें नहीं मिलने वाला है। आपके पार्टनर को ये समझ नहीं आएगा कि उनकी लाइफ के अंदर ये डायरेक्शनल चेंज क्यों हुआ है। आपके पार्टनर के कुछ ट्रस्ट इश्यूज पैदा होते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं और ये ऐसे ट्रस्ट इश्यूज होंगे जो आपके पार्टनर को मजबूर करेंगे कि वो अपने अराउंड एक वॉल क्रिएट करें, जिसकी वजह से आप उनकी एनर्जीज तक शायद पहुंच नहीं पाएंगे, आप शायद उनकी एनर्जीज को समझ नहीं पाएंगे। इस तरीके की एनर्जी है। आपके पार्टनर आज कुछ नया फाइनेंशियली भी कुछ करने की कोशिश करेंगे लेकिन उसमें सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। ये सब कुछ इस वजह से है क्योंकि आज THIRD PARTY इन्फ्लुएंस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आज 11/11 पोर्टल भी खुल गया है और 11/11 पोर्टल के खुलने के साथ चेंजेस तो होने ही हैं। अब यहाँ पर अपने रिलेशनशिप को लेकर जो भी मैं गाइडेड और भी वीडियोस बनाती हूँ, 9:30 वीडियोस आती है, प्लीज़ उन्हें देखिएगा ज़रूर कि ये THIRD PARTY का क्या ऐसा इन्फ्लुएंस है, बिकॉज ये THIRD PARTY पूरे फोर्स के साथ आज आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करने वाली है। ओके, इस बात का ध्यान रखिएगा आप। ओके, सो ये है आपके पार्टनर की एनर्जी। अब हम देखते हैं आपकी एनर्जी क्या है आज के दिन के लिए। सो, देखते हैं आपकी एनर्जी क्या है। यहाँ पर फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। The next card is four of pentacles का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is two of pentacles का कार्ड है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है एंड पेज ऑफ कैलिसेस का कार्ड है।
एक्चुअली आप अगर अपने पार्टनर के साथ नो कम्युनिकेशन जोन में हैं तो आपने देखा होगा कि आपके पार्टनर की तरफ से कुछ साइंस आपके लिए आ रहे होंगे और आज क्या होगा, वो सारे साइंस खत्म हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं तब भी आज आपके पार्टनर बहुत इनडिफरेंट बिहेव करेंगे, जिसकी वजह से आज आप अपने पार्टनर की तरफ एक अलग सा परसेप्शन रखेंगे। आपका ओपिनियन पॉइंट अपने पार्टनर को लेकर आज चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। आप आज महसूस करेंगे कि आपके पार्टनर बहुत सेल्फिश एक्ट करते हैं, उन्हें सिर्फ अपने से मतलब है, अपनी फैमिली से मतलब है, अपनों से मतलब है, उन्हें आपसे कोई मतलब नहीं है। ऐसी फीलिंग कहीं ना कहीं आपको अंदर से डेवलप होगी। आप दो सिचुएशंस के बीच में आज कंफ्यूज हो जाएंगे अपने पार्टनर को लेकर। क्या आपको आपके पार्टनर के लिए ही आगे बढ़ना चाहिए? क्या वो सच में आपसे प्यार करते हैं? क्या वो अपने फीलिंग्स जो आपके सामने कभी एक्सप्रेस करते हैं वो सच्ची है भी कि नहीं? ये सब चीज़ें आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। और अगर आप अपने पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन जोन में हैं तो आज आपको महसूस होगा कि अपने पार्टनर को समझाना मतलब लड़ाई को मोल लेना है, तो इसलिए आप अपने ओपिनियन पॉइंट्स को अपने पार्टनर के सामने रखते हुए भी मुझे नजर नहीं आ रहे हैं। आज आपको ऐसा लगेगा आपके आसपास कोई ऐसा पर्सन है जो इस रिश्ते को नहीं चाहता है, जो ये चाहता है कि ये रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। आज आप अपने पार्टनर से एक्सपेक्ट करने वाले हैं कि वो कंप्लीट, अ, अपनी फीलिंग्स आपके सामने बयां करें, लेकिन आपके पार्टनर ऐसा कुछ करते हुए मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं, जैसे कि उनकी एनर्जीज देखी हैं मैंने। आपके पार्टनर अगर अभी कुछ दिनों से आपसे कांटेक्ट में आ गए थे तो अचानक से नो कम्युनिकेशन जोन में भी वो आज जा सकते हैं। उसका रीज़न THIRD PARTY इन्फ्लुएंस है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग आज रहने वाला है, ठीक है। 11/11 पोर्टल बहुत सारे चेंजेस लेकर आता है हमारी लाइफ में, एक नई शुरुआत होती है। तो ये शुरुआत सिर्फ आपके रिश्ते के लिए मतलब पॉजिटिविटी की तरफ को लेकर जाए ऐसा ज़रूरी नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है साइकिल जब चेंज होता है तो हम अ, अपनी गाइडेंस जो हमें मिलती है हम उसे कहीं ना कहीं इग्नोर कर देते हैं, है ना। और उसकी वजह से रिश्तों में जब चेंजेस आते हैं तो आपको लगता है कि ये कैसा सा चेंज आया है, ये तो नेगेटिव चेंज है। वो नेगेटिव नहीं होता है, आप टाइम मिस कर चुके होते हैं, वो चेंजेस होते हैं, ठीक है। आज 11/11 पोर्टल के लिए एक बहुत ग्रैंड रिचुअल मैं करने जा रही हूँ। अगर अभी भी आप में से कुछ लोग इंटरेस्टेड हैं वो मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये रीयूनियन के लिए है, ये अबंडेंस के लिए है, करियर के लिए है, हेल्थ के लिए है, ओवरऑल अबंडेंस के लिए ये पोर्टल का रिचुअल आज मैं करने जा रही हूँ। सो अगर आप में से कुछ लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं और ये आप 2 बजे तक ही कर सकते हैं। एंड वन मोर थिंग, 11/11 पोर्टल पर एक बहुत अच्छी वीडियो मैंने बनाई है, आप प्लीज़ देखिएगा ज़रूर, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching. I hope आज की एनर्जी को आप बहुत अच्छे से चैनलाइज कर पाएंगे। See you soon.